हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल आज मैं आया हूँ राजिंदर नगर बुलेट जॉन पे अपनी बाइक में मॉबाइल चार्जर लगवाने तो चलिए देखते हैं कैसे इसकी फिटिंग करते हैं ये बहिया शुरू करते हैं आज का वीडियो ये मॉबाइल चार्जर मैंने लिया है 700 रुपे का ब्लैक कैट कंपनी का है और ये बहिया इसकी फिटिंग कर रहे हैं देखिए बहिया का नाम है छोटू और वन येर वारंटी के साथ मुझे इन्होंने दिया है बहुत ही स्टड़ी टाइप का है ये ज्यादा बड़ा भी नहीं लगता है अभी देखिए बहिया लगा रहे हैं इसको जैसे ये उपर एक स्क्रू है इसको टाइट कर रहे हैं बहिया अब इसकी वायर को सेटिंग करेंगे भी या बाइक लॉक है है अभी खोलेंगे इसको वायर जो है है हैंडल के साथ ही जाएगी अंदर और आगे हेडलाइट के पीछे से कनेक्शन होगा इसका ये देखिए ऐसे लेके जा रहे हैं वायर अब बार ही है इसकी वायर को कनेक्ट करने की इगनीशन के साथ कर रहे हैं कनेक्ट इगनीशन के साथ कनेक्ट करने से बेनिफिट ये है कि बैटरी पर लोड नहीं आएगा इसका, दो तरह से हम connection कर सकते थे, एक ignition के साथ और दूसरा बैटरी के साथ, अब ignition का मतलब होता है कि जब मैं इसमें चाबी लगाऊंगा तभी ये charger काम करेगा, चाबी आउन करूँगा बाइक में तभी चलेगा, और ये देखें भाईया connect कर सकता हूं मैं, कई बार राइट पर जाते हैं, लॉंग राइट पर तो मोबाइल के लिए बैटरी चाहिए होती है, कर सकता है, जि घयके बाइब होता है तो वह यह ने connect कर दी है wires इसकी अब इसकी जो वायर हमारी main wire जो जानी थी handle के साथ जो नूज बच गी एक्स्ट्रा उसको वह यह clip लगा रहे हैं तो बड़ा wires अलग से ना दिखाई दें इसको clip कर देना चाहिए तो अच्छा रहता है दिखिए और otherwise के साथ इसको clip कर रहे हैं जो भी एक्स्ट्रा वायर थी लॉंग वायर होती है इसकी दूसरा clip लगाया भी है एक साथ इसे wire हमारी हिलेगी नहीं कहीं भी अब यह सब को इसको अंदर कर रहे हैं देखिए तो यह charger पुरी तरह ready हो गया है लगके अब इसकी बारी है एक बार इसको test कर लेते हैं कि इसमें एक बर mobile लगा कर देख रहे हैं चार्जिंग पर की काम कर रहा है कि नहीं तो यह देखेए काम कर रहा है अभी चार्जिंग शो हो रही तो इसमें होते हुए इस चार्जर में आपको एक चीज दिखाना चाहूँगा तो बारिश के टाइम पे भी इसमें पानी नहीं जायेगा बिलकुल तो फ्रेंट्स आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा मेरे चैनल को थैंक यू सो मच